हेलो दोस्तो मैं विनौत कुमार चौधरी टैन टाइम्स गिनिस बूक वर्लिकॉर्ड होल्डर कंपीटर और टाइपिंग से सम्बंदित नए नए जानकारियों के साथ मैं अपने चैनल के माध्यम से आपके साथ जुड़ता रहता हूँ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ इसाथ बेल आइकोन का बडल जरूर दवाएं आज के नए जनरेशन को मैं बताना चाहता हूँ कि एक मैनुवली टाइप राइटर कैसे यूज किया जाता है तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे मैनुवली टाइप राइटर को यूज किया जाता है देखिए एफोर का यह मेरे पास एक पेज है इसको हम कैसे सैट करेंगे सबसे पहले इस पेपर को लगाने से पहले हम इसके नीचे के हिस्से को कुछ इस परकार से जो है यह जो नीचे का हिस्सा ऐसे फोल्ड करेंगे हैं आप देखेंगे फोल्ड करके मैंने थ्वोडा साइज को मोड लिया अप जैसे मोल ने के ओधिक लखीर मिखफिक जाती है इस पेश के उपर आप देख सकते हैं छोग लखीर दिख रही है यह इसलिह किया जाता है जब paper end हो रहा हो तो आप जैसे इस mark को देखें अपने paper को पलड़ दें लिए इस mark को दिया जाता है आप देखिए हम कैसे paper को लगा रहे हैं typewriter के अंदर और इस paper को जो है लगाने से पहले हम यह जो इसको नीचे करेंगे और फिर इसके बाद इसको हम भीड़िये gyle पर में इस्टुमेंट को इस निचे करेंगे और इस परकाल से देखे इस बोड्रो कौने को आप मिला रहे हैं ये देखे इस छारो कोन को हम मिला रहे हैं पेपर की फिर रोलर को नीचे गुमाएंगे और जैसे रोलर को नीचे गुमाएंगे कुछ इस प्रकार से यह आ जाएगा उसके बाद पीछे से आप देखेंगे यह जो पॉस्टन है दो यह पेपर सैट के लिए है यह दो पॉस्टन वर्न और टू यह लेफ्ट मार्जन को सेट करने के लिए है और यह राइट मार्जन को आप इस दोनों को थोड़ा साथ नीचे पुछ करके इसे खोल लेंगे उसके बाद पेपर को पीछे करेंगे और फिल्ट इस लाइन पर लाएंगे आप देख पा रहे हैं कुछ इस लाइन पर यह जो सैट करने पेपर सैट करने के लिए आप यहां बिल्कुल मिडल में यह जो दिख रहा है आप इस परकार से यहां आप लेकर आएंगे और यहां से आप लाइफट हैंड साइड से आप 10 का मार्जन देंगे कुछ इस परकार से स्पेश करके एक दो थीन चार पांच छे साथ आठ नो दस और यह जैसे यह जैसे ह सब्सक्त्राइब भडिक्राल करने जाएंगे तो आप इस तरह से आप देखेंगे यहां ऐह दिखेंगे के यहां जो है एक ऐरी और देखेंगे का परियोग करते हैं यहां से आप जो है राइट हैंड साइट का यहां से आप फाइव का बैक श्पेस लेंगे एक दो तीन चार और पाँच इस परकाल से पांच करने के बाद आप फिर पेपर को आगे करेंगे और यह जो मारजैन आपने सैट किया है है इसे पुछ करके और वहां तक ले जाएंगे जहां आपका। जैसे ये बैल कि आवाज आएगी इसका मतलब आपका वह पेपर जहां आपने युगा है वहाँ पर यह सैट हो चुका है तो है आपको आपने देखा यह लैफ ाइड और यह रारीफ का मारजन आप Set हो चुका है ऐस प्रकार से कुछ Set हो चुका है अब हम देखते हैं कि जब हम Type Type करते हैं तो पैरा बनाते हैं तो उसके पैरा बनाने के लिए हम 5 कमार्जन देते हैं तो आप यहां से 5 कमार्जन देंगे है एक, दो, तीन, चार, पांच और यहां देखिए आप ये प्लस का साइन है, इस प्लस के साइन से हम इसको दबाते हैं, अब जैसे ही आप दबाएंगे तो आप देखेंगे ये यहां पर सैट हो गया, इसका फॉर एक्जांपल हम इसे चेक करेंगे, आप देखिए जैसे ही आप इस सैटिंग हो गया, तो यहां तक तो आपकी चीज़ किलियर हो गई, उसके बाद जो है, अब हम जो है थोड़ी सी में टाइप करने से पहले एक और चीज़ बताना चाहूंगा, कि आगर आपको जो कोई लेटर अगर टाइप करना है जैसे कैपिटल, तो आप यह देखिए कि एरो बना हुआ है, इस एरो को आप इसे पुछ करेंगे ऐसे, उसके बाद जैसे हम जो है, कैप्स लॉक दबाते हैं, तो कैपिटल हो जाता है, इस परकार से इसको अगर आप नीचे की तरफ करते हो, तो सारे वर्ड आपके कैप्स लॉक में आएंगे, और जैसे ही आप इस इस परकार से तरीका, तो यहां तक आपकी चीजी के लिए है, थोड़ा सा मैं टाइप करके आपको दिखाना चाहूंगा, अब हमारा यह पेपर भी कुछ सैट हो चुका है, अब हम यहां से टाइप करेंगे, अब देखें किस परकार से मैं यहां एक पड़ी है, हमेशा टा आते ही आपका कैपिटल वर्ड आएगा, ठीक है, तो जैसे ही मैं इसे पहले देखें, मेरे को जैसे लिखना है, तो पहले मैं इस लीडल फिंगर से दबाऊंगा, और फिर यहां से मैं टाइप करना अब सुरू करूंगा, जैसे मैंने टी डबाया पहले, फिर दिस, अब मै थोड़ा सा टाइप करके दिखा रहा है, जैसे ये बैल के आवाज आती है, आपका पेपर जहां आपने सैट किया था, वहाँ पर ये खतम हो जुका है, तो आपको इसको अगली लाइन पर ले ले लेना है, अब हम मैं अगली जाहीं टाइप करगा उसमें, देखिए बैल बजी, आप देख सकते हैं, बैल बजते हैं, यहाँ पर बाट खतम हो रहा है, अब इसको हम इस परकार से ले जाएंगे, यहां नेक्स लाइन पर लाने के लिए हम कुछ इस परकार से यूज करते हैं, अब य अब हम यहां से टाइप कर सकते हैं, अब जैसे माल लीजिए, यह फिर बैल के आजाए और यह खतम हो गया, अब हमारे को ऐसा लगता है, कि हमारे से कोई एक बाट छूट गया है, बैक आना है, तो यह देखिए बैक स्पेस का, इसको जैसे ही आप दबाएंगे, तो आप द बैक स्पेस में चले जाएंगे और यहां आप टाइप कर सकते हैं, जैसे माल लीजिए, मेरा यह यह है, इसको में दुबादा से टाइप कर सकता हूँ, तो इस परकाल से बैक स्पेस का आप यूज कर सकते हैं, तो इस परकाल से आप कोई भी मैटर टाइप कर सकते हैं, तो आज मैंने थोड़ी चीजे बताई कुछ टिप्स बताए कि किस परकार से टाइप राइटर को साइट किया जाता है तो आज के वीडियो वीडियो में इतना ही बताना चाहूंगा और इस तरह की वीडियो में और बनाऊंगा मैंवल टाइप राइटर से इन फ्यूचर तो आप इसी तरीके से मेरे चैनल को से जुड़े रही है अगर मेरा चैनल आपको अच्छा लग रहा है कुछ मेरी जानकारी आपको अच्छी लग रही है तो आप जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो और जादस जादा लोगों को सेयर भी कर सकते हैं धन्यवाद